तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे पास ये गीजर है गैस का, और इसमें प्रॉब्लम ये आ रही थी कि ये आ, कभी भी चल जाता है कभी भी रुक जाता है, मतलब काफ़ी चला लो नहीं चलेगा, लेकिन कभी कभी चल जाता है और प्रेशर जो है इसका बिल्कुल स्लो आ रहा है। तो इस कंडीशन में इसके अंदर क्या खराबी होती है इसके बारे में मैं बात करूंगा और प्रैक्टिकल सही करके आपको बताऊंगा। और इसके अलावा एक चीज़ और मैं आपको बताऊंगा, अगर आप इसकी सर्विस करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक नलियों का सिस्टम बनाना होता है, इसको जुगाड़ भी कह सकते हैं या फिर सर्विस का एक औजार भी हम उसको, टूल भी हम उसको कह सकते हैं। तो वो भी बताऊंगा किस तरीके से आपको करना है। जो इस पर क्या है कि जब हम इसको इसकी फ्लोराइड को साफ़ करेंगे और इसकी सर्विस करेंगे तो बहुत ही आसान तरीके से मात्र आधा एक घंटे में आप इसकी सर्विस कर दे सकते हैं। ये वीडियो पाँच दस मिनट का होगा ज़्यादा से ज़्यादा। इस वीडियो को पूरा देखें, इसके बारे में पूरी अच्छी नॉलेज आपको मिलेगी और जो प्रेशर स्लो की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल सोल्व हो जाएगी। दोस्तों ये जो कभी चलता है कभी नहीं चलता है, प्रेशर स्लो आता है, ये प्रेशर की वजह से होता है। जो इसमें मैग्नेट का सिस्टम होता है कि वो नल की प्रेशर से ऊपर जाता है, जहाँ इसका सेंसर होता है वहाँ तक जाता है, सेंसर स्विच जो होता है वहाँ तक जाता है। लेकिन जब इसमें फ्लोराइड ज़्यादा जम जाती है तो वो इसका मैग्नेट है वहाँ तक नहीं पहुँचता है। लेकिन जब वहाँ तक सेंसर स्विच तक नहीं पहुँचेगा मैग्नेट, तब तक ये काम नहीं करेगा। ये इसका प्रोसेसर होता है, मैं आपको बताऊंगा पूरा प्रैक्टिकल करके और इसको हम सही भी करेंगे। मात्र दस बीस रुपये खर्च होंगे आपके, इससे ज़्यादा खर्च नहीं होंगे और इस इजीली आपको इसको सही कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना है, ध्यान से देखना है। मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा youtube channel Technical samay। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
तो फ्रेंड्स मैं गीजर को लिया हूँ बाहर, क्योंकि ये क्या है कि एसिड से हम इसको साफ़ करने वाले हैं और मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको ये साफ़ करना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, सबसे पहले आपको इसमें इनलेट जो नली है इसमें से एक जाली होती है, ये हटानी होती है। और इसके अलावा किसी में लॉक आता है अंदर ये इसी नली में, या फिर किसी में एक पेच आता है, इसमें पेच है, मैं आपको दिखाऊंगा पेच। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पेच है, ये खोल लेना इनलेट में से आपको। और किसी में लॉक हो तो लॉक होता है, आसानी से वो टेस्टर से निकल जाता है। तो इस पेच को जब आप खोल लेंगे तो पेच खोलने के बाद इसमें मैग्नेट होता है, उसको जब आप उल्टा करेंगे तो इजीली वो निकल जाएगा। तो आप यहाँ देखें हम पेच को खोल रहे हैं। और दोस्तों ये ध्यान रखना है, जब भी हम इसको साफ़ करते हैं एसिड से यानी कि तेज़ाब से, जो टॉयलेट क्लीनर होता है उससे, तो इसमें क्या है कि अंदर इसके मतलब और अंदर नहीं जाना चाहिए वो एसिड जो होता है। आप यहाँ देखें मैंने उल्टा किया और ये मैग्नेट इसका निकल कर आ गया है। आप यहाँ देख सकते हैं ये वाला मैग्नेट है, मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा, ये ये मैग्नेट है, ये हम साइड में रख देते हैं। और अब क्या करेंगे, इस पेज को वापस कस देंगे टाइट, ताकि इसमें से हम जब एसिड डालेंगे तो निकलेगा नहीं। और इस तरह का मैंने जो गीजर की नली होती है इसकी नली को लगाकर आप आ, मतलब बना सकते हैं इस तरीके का। मैंने गीज़र की नली से बनाया है। चाहे तो आप खाली इसकी जो गीज़र की नली होती है ख़राब वाली, इसकी पीतल का जो ये आगे कस रहा है इसमें इसमें आप कोई साधारण नली लगाकर और एक डब्बे में कोई इसका सिस्टम लगा सकते हैं। मैंने क्या है कि बोतल में लगाया हुआ है, आप यहाँ देख सकते हैं। नली का जॉइंट, गीज़र वाली जो नली है उसको लगाकर एक गीज़र वाली नली आपको आउटलेट में लगानी है और इसको इतना टाइट कर देना है वाशर लगा के, तो इसमें क्या है कि जब हम एसिड डालेंगे तो एक बूंद भी नहीं निकलना चाहिए। अगर वो एसिड इसमें निकलेगा तो और भी आइटम को ख़राब कर सकता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं हमने ये लगा दिया है। मैं आपको दिखाऊंगा जो मैं नली की बात कर रहा था, तो ये एक, एक तरह का ये हमारा टूल है। तो हमने इस तरीके से इसको लगाया है, बाल्टी में एक डब्बा रख लिया है ताकि एसिड इसके अंदर आ जाए और फिर हम इससे वापस से उसको डाल सकें। तो आप यहाँ देखें नली मैंने कस दी है और ऊपर भी मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से मैंने इसको लगाया हुआ है। तो इस तरीके से हमने ये हमारे पास एसिड है, टॉयलेट क्लीनर, जिसे हम टॉयलेट में यूज करते हैं। तो ये आप यहाँ देख सकते हैं मैंने अच्छे से इनको टाइट कर दिया है। अगर फिर भी आपको लगता है कि कहीं से लीक है तो दोबारा से इसको अच्छे से टाइट कर दें। तो मैंने यहाँ पर इसमें एसिड डालूंगा और आप यहाँ देख सकते हैं, मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। आप यहाँ देख सकते हैं ये इस तरीके से ये बनाया हुआ है बोतल में काट कर और इसमें अच्छे से लगाया हुआ है पाइप। तो ऊपर से हम एसिड डालेंगे और आप यहाँ नीचे देख सकते हैं इसमें यहाँ पर एसिड आएगा धीरे धीरे करके, और इसको कुछ टाइम तक छोड़ भी सकते हैं आप, क्योंकि कुछ टाइम छोड़ेंगे तो अंदर की जो फ्लोराइड है इसकी वो धीरे धीरे साफ़ हो जाएगी। अब यहाँ देख सकते हैं बुलबुले उठ रहे हैं और ये एसिड है जो अंदर जा रहा है और दूसरी नली में से आप देख सकते हैं यहाँ पर किस तरीके से ये आ रहा है। जब ये पूरा अंदर आ जाएगा और इस बोतल के अंदर आ जाएगा तो फिर आपको ये क्या है कि वापस से दोबारा डालना है और कुछ देर के लिए छोड़ देना है, पंद्रह बीस या आधा घंटे तक इसको छोड़ दें और फिर एक दो बार और निकाल लें इस एसिड को। इसी तरीके से जो भी इसके अंदर गंदगी होगी सारी साफ़ हो जाएगी और इसका प्रेशर है जो पहले से प्रेशर तेज़ हो जाएगा। आपको ये ध्यान रखना है, इस तरीके से करना है और बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है, आप घर पर इजीली कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखें तो काफ़ी एसिड इसका अंदर निकल गया है, क्योंकि ये ज़्यादा जब रुक जाता है तो टाइम लेता है, लेकिन कम रुकता है तो बहुत ही ईजिली ये बाहर निकल आता है। तो जितनी देर तक आप इसको छोड़ेंगे मतलब उतना अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये धीरे धीरे निकल रहा है और आप यहाँ देख सकते हैं काफ़ी निकल आया है और इस एसिड का कलर आप देख सकते हैं बिल्कुल ब्लैक टाइप का ही हो गया है और पूरा एसिड नीचे की तरफ आ गया है। तो हम क्या करेंगे, इसको दोबारा एक बार निकाल कर दोबारा डालेंगे और दोबारा डालने के बाद आप यहाँ देखें दोबारा हम इसमें डाल रहे हैं इसको एसिड को और ये एसिड जो है नीचे की तरफ आ रहा है, आप देख सकते हैं।
नीचे की तरफ आ रहा है। तो इसमें क्या है, नलियों में जब ये घूमता रहेगा तो इसकी फ्लोराइड साफ़ हो जाएगी और कुछ देर के लिए आप इसको छोड़ भी सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कितनी गंदगी इसमें निकली हुई है। पहले एसिड क्लियर था, वो बाद में गंदा हो गया है। तो इसमें इस तरीके से आप करेंगे और आधे आधे एक घंटे के लिए इसको छोड़ेंगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं एसिड का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है यहाँ गंदगी की वजह से। तो अब क्या करेंगे हम, जब ये क्लियर हो जाएगा तो उसके बाद हम इसमें एक दो बार पानी डालेंगे। आप यहाँ देखें मैंने पानी डाला है और पानी नीचे निकाल लिया है। तो इसमें क्या है कि जो एसिड होगा वो क्लियर हो जाएगा और इस तरीके से आप इसकी सर्विस कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है। मात्र आपका बीस रुपये का एक एसिड की बोतल लगेगी बस, और इससे ज़्यादा कुछ भी खर्चा नहीं आएगा। अगर आपका गीज़र मतलब कभी चलता है कभी नहीं चलता है, प्रेशर की प्रॉब्लम है, तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से उसको सही कर पाएंगे। ये मैग्नेट है, इसको अब हम वापस इनलेट जो है उसके अंदर लगाएंगे। आप यहाँ देख सकते हैं। तो हमें ये पेच खोलना होगा और खोलने के बाद ये मैग्नेट इसके अंदर डालनी है। आप यहाँ देख सकते हैं मैग्नेट डालने के बाद फिर वापस से आपको ये पेच कस देना है टाइट। तो आप यहाँ देखें इस तरीके से आप इसको डाल दें और इसके बाद इस पेच को अच्छे से टाइट कर दें ताकि ये लूज ना रहे। और यहाँ से इसमें एक रबड़ का वासर होता है पेच में, इसको अच्छे से टाइट करें। फिर इसके बाद इसकी जो जाली है, ये वाली जाली इसमें इनलेट में लगी हुई होती है, इसको ज़रूर लगाएं ताकि कोई कचरा वगैरह इसमें ना जाए। और मैग्नेट कई बार ऐसा होता है कि नली के थ्रू कोई फ्लोराइड हो गया या फिर कोई ऐसी चीज़ नल के थ्रू आ जाती है जो इस मैग्नेट में अटक जाती है, तो इससे भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। फिर इसके बाद इसकी हम बैटरी लगाएंगे। आप यहाँ देख सकते हैं बैटरी एक इस तरीके से लगेगी और एक इस तरीके से लगेगी और इसको बंद कर दें। अब हम ये स्विच ऑन करेंगे। आप यहाँ देखें ये गीज़र हमारा चल रहा है और जैसे ही हम इसको सीधा करेंगे तो ये बंद हो जाएगा और उल्टा करेंगे तो ये चल जाएगा। तो ये गीज़र हमारा ओके है। अब हम इसको साइड पर जहाँ से हम इसको खोल कर लाएँ वहाँ लगाएंगे और आपको चलाकर इसको दिखाएंगे। आप यहाँ देखें हमने गीज़र लगा दिया है और जैसे हम ठूटी इसकी खोल रहे हैं तो आप यहाँ देखें ये ऑन हो गया है और ये चल गया है। आप यहाँ देख सकते हैं पहले इसका प्रेशर इससे भी कम था, पहले से काफ़ी ये प्रेशर तेज़ हो गया है। इस तरीके से हम गीज़र को सही कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो फ्रेंड्स आपने देखा, मैंने आपको इस गैस गीजर को रिपेयर करके बताया। इसके अलावा आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।